Hello friends, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि city mall ऐप के अंदर जब आप ओपन करते हैं तो दोस्तों आपका लोकेशन वाला जो है सेक्शन आ जाता है, लेकिन आप वहाँ वहाँ पे आप ऐप के अंदर जो है एंटर नहीं कर पाते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि किस तरह से आप उसके अंदर एंटर हो सकते हैं एप्लीकेशन में, ठीक है। तो जैसे कि दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ एप्लीकेशन को ओपन करके कि मेरे पास क्या प्रॉब्लम आ रहा है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे city mall एप्लीकेशन को ओपन करूँगा। ओपन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो गाइस, यहाँ पे आ रहा है एंटर अनदर एड्रेस। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा लोकेशन का जो एरिया है उसके अंदर ये जो है इसका सर्विस जो है एक्टिवेट नहीं है, यानी कि अवेलेबल नहीं है। इस वजह से हमारे पास ये वाला एरर आ रहा है। अगर दोस्तों आपके पास भी ये वाला एरर आ रहा है तो दोस्तों इसको किस तरह से प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ कि किस तरह से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे YouTube channel पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, bell ican को जरूर से प्रेस कर ले, ठीक है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, इस एप्लीकेशन से पूरा बैक हो जाना है। यहाँ पे मिनिमाइज का ऑप्शन दे रखा होगा, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जो कि आपको गूगल प्ले स्टोर के ऊपर अवेलेबल है, आप उसको जाकर डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। डाउनलोड यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पहले से किया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो गाइज, इसका नाम है यहाँ पे जी पी एस इमुलेटर, ये वाला एप्लीकेशन है। जैसे कि गाइज आप यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर मैंने आपको स्क्रॉल करके दिखा रहा हूँ। ये वाला एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करना होगा गूगल प्ले स्टोर से, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने ऑलरेडी पहले से डाउनलोड करके रखा हुआ है, तो आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ सेटिंग आपको यहाँ पे करनी पड़ेगी, जो कि मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन गाइस आपका प्रॉब्लम जो हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगा। तो सबसे पहले दोस्तों आपको चले जाना है अपनी मोबाइल का जो सेटिंग है वहाँ पे, एंड मोबाइल का सेटिंग में जाकर आपको यहाँ पे चले जाना है और यहाँ पे सर्च बार मिलेगा, आपको यहाँ पे सर्च बार के ऊपर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे चेक करना है कि आपका मोबाइल के अंदर जो है डेवलपर्स ऑप्शनल सेटिंग है कि नहीं है। तो अगर नहीं है तो दोस्तों आप उसको ईजिली तरीके से आप वहाँ पे ला सकते हो। वो कैसे ला सकते हो वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। यहाँ पे मेरे ऑलरेडी यहाँ पे फ़ोन के अंदर अवेलेबल है, यहाँ पे भी आपको दिखा देता हूँ कि कौन सा वाला सेटिंग की मैं बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैं डी ई ओ यहाँ पे टाइप करूँगा तो यहाँ पे गाइस हमारे यहाँ पे आ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने यहाँ पे टाइप किया डी ई, तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो का, काफ़ी सारी आपको यहाँ पे डेवलपर सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगी। तो दोस्तों आपको यहाँ पे नीचे की साइड में स्क्रॉल करना है एंड स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा डेवलपर ऑप्शनल, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा डेवलपर ऑप्शनल। तो दोस्तों ये वाला जो सेटिंग है, इस सेटिंग को आपको यहाँ पे ढूंढना है कि आपके मोबाइल में है कि नहीं है। अगर दोस्तों है तो आपको यहाँ पे इसको यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा, अगर नहीं है तो दोस्तों आपको क्या करना है वो भी मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। सबसे पहले दोस्तों हम इसको बैक करेंगे एंड बैक करने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है अपने मोबाइल के जो, या तो आपके आपके फ़ोन में अबाउट सेक्शन होगा या फिर दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर यहाँ पे आपको मिलेगा एडिशनल सेटिंग। तो आपको यहाँ पे चले जाना है। एडिशनल सेटिंग के अंदर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आना है नीचे की साइड में और आपको यहाँ पे मिल जाएगा डेवलपर ऑप्शनल। अगर दोस्तों आपको यहाँ पे नहीं मिलता है तो दोस्तों आपको क्या करना है, ऊपर की साइड में आना है और ऊपर की साइड में आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मिलेगा अबाउट सेक्शन। यहाँ पे देखिए दोस्तों अबाउट फ़ोन या फिर अबाउट सेक्शन आपको यहाँ पे मिलेगा, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा मेन्यू वर्जन। तो दोस्तों आपको यहाँ पे पाँच बार जल्दी जल्दी टैप कर रहा है, जैसे कि मैं यहाँ पे टाइप कर देता हूँ one two three four five. तो यहाँ पे देखिए तो दोस्तों यहाँ पे मेरा already needed your alert developer mode यहाँ पे पहले से मेरा अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह का आ जाएगा, तो आपका डेवलपर ऑप्शन वहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। यहाँ पे दोस्तों मैं इसको बैक कर देता हूँ। देन बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आना है फिर से, और यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है एडिशनल सेटिंग के ऊपर। अगर आपके फ़ोन में एडिशनल सेटिंग नहीं है तो दोस्तों आपके फ़ोन के अंदर अबाउट सेक्शन वाला जो सेटिंग होगा उसके अंदर चले जाना है। यहाँ पे मेरे पास एडिशनल सेटिंग है जो कि यहाँ पे आप देख सकते हो, या फिर दोस्तों आपके फ़ोन में मोर सेटिंग का भी ऑप्शन हो सकता है, तो आप वहाँ पे भी क्लिक करके देख सकते हो। यहाँ पे भी दोस्तों मेरा एडिशनल सेटिंग दिख रहा है, यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करना है। देन आपको यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों ये वाला डेवलपर ऑप्शन सेटिंग आपको यहाँ पे मिल जाएगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे इसको ऊपर ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर ओपन हो जाएगा। ओके, उसके बाद दोस्तों आपको नीचे की साइड में स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे मिलेगा select mock location app. Okay, ये वाला जो सेटिंग है इस इस सेटिंग की बात कर रहा हूँ दोस्तों मैं, यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे आना है, इस यहाँ पे इसको ओपन नहीं करना, आपको यहाँ पे चले जाना, बैक करना है पूरी सेटिंग को। और आपका जो एप्लीकेशन डाउनलोड किया था जीपीएस इमुलेटर एप्लीकेशन, वो वाला एप्लीकेशन को आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। तो उससे पहले दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे अपने मोबाइल के अंदर जाना है और आपके लोकेशन को जो है यहाँ पे ऑफ कर देना है, ठीक है। ऑफ करने के बाद दोस्तों आपको चले जाना है यहाँ पे लोकेशन वाला जो एप्लीकेशन डाउनलोड किया था आपने उसके अंदर जीपीएस इमुलेटर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलकर ओपन हो जाएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और यहाँ पे आपको यहाँ पे मिलेगा अपडेट, यहाँ पे मैं अपडेट नहीं करने वाला हूँ, इसको मैं यहाँ पे नो थैंक्स कर देता हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च करना है कि आपका कौन सा मतलब कि कहाँ का आप लोकेशन लगाना चाहते हैं। तो दोस्तों आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। यहाँ पे सर्च करने के बाद यहाँ पे मैं दिल्ली यहाँ पे टाइप करा हुआ है पहले से ही, तो यहाँ पे मैं इसको सर्च कर लेता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको सर्च करा। सर्च करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस, यहाँ पे जो है मेरा ऑटोमेटिकली यहाँ पे सेट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपने दिल्ली यहाँ पे सेलेक्ट करा, यहाँ पे फिर से हम यहाँ पे दिखा देते हैं। यहाँ पे देख सकते हो गाइस दिल्ली यहाँ पे लिखा हुआ है, मैं यहाँ पे इसको सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो गाइस यहाँ पे हमारा दिल्ली के ऊपर आ चुका है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसको भी आप यहाँ पे मिनिमाइज़ कर दीजिएगा एक बार के लिए। उसके बाद दोस्तों आपको चले जाना वाला जो एप्लीकेशन है गूगल का, उसके अंदर चले जाना है और आपको यहाँ पे टाइप करना है दिल्ली। आप जहाँ का भी लोकेशन लगाना चाहते हैं वो वाला आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सर्च बार के ऊपर जाएंगे, देन हम यहाँ पे टाइप करेंगे दिल्ली। यहाँ पे मैंने टाइप करा दिल्ली, यहाँ पे आ गया दिल्ली। यहाँ पे मैं इसको सर्च करूँगा, देन यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे नीचे की साइड में लोडिंग हो रहा है, तो इसको आप ध्यान से देखिएगा गाइस, ये प्रोसेस जो है बहुत ईजीली आप कर पाओगे अगर एक बार ढंग से देख लिया तो, ठीक है। यहाँ पे हमारा लोडिंग हो रहा है, तो हम यहाँ पे कुछ सेकंड के लिए वेट कर लेते हैं।
ओके गाइस, यहाँ पे जो है आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले नीचे की साइड में जो आपका दिख रहा है यहाँ पे शेयर का बटन, आपको यहाँ पे शेयर वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एप्लीकेशन जहाँ पे शो हो जाएंगी, जिसके ऊपर भी आप शेयर करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे चलेना है जीपीएस इमुलेटर के ऊपर, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ये वाला एप्लीकेशन जो है कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद दोस्तों आपको नीचे की साइड में जो तीन ऑप्शन दिख रहे हैं, एक तो कट का ऑप्शन दिख रहा होगा, एक बीच में ग्रीन कलर का आपको यहाँ पे एक एरर दिख रहा है, वहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, ऐसा क्लिक करके आपको इसको ओके प्रेस कर देना है। ठीक है, यहाँ पे ऑप्टिमाइज हो जाएगा आपका, यहाँ पे अलाउ कर देना है। यहाँ पे मैंने अलाउ कर दिया। यहाँ पे हमारा जो है लोकेशन जो सेट हो चुका है करना है और इमुलेटर वाले के ऊपर फिर से आपको क्लिक कर देना है। और क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सेट करना है, जो भी आपका लोकेशन है वहाँ का लोकेशन आप सेट कर सकते हो। सबसे पहले आपको ग्रीन वाले के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पे सेट लोकेशन आ जाएगा, आपका लोकेशन सेट हो गया है। अभी आपको चले जाना बैक करना है और बैक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे आना है अपनी सेटिंग के अंदर। ठीक है, सेटिंग के अंदर आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एडिशनल सेटिंग में जाना है। यहाँ पे आपका सेटिंग कोई भी हो सकता है, आप उसके अंदर देख लीजिएगा डेवलपर ऑप्शन है कि नहीं, आप वहाँ पे चले जाना है। यहाँ पे इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे आना है मॉक, यहाँ पे नीचे की साइड में स्क्रॉल डाउन करना है। देन यहाँ पे आपको मिलेगा select mock location GPS app, यहाँ पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे ए ऐप जीपीएस इमुलेटर के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर दिया, ऑलरेडी यहाँ पे मेरा सेलेक्ट हो गया है। ठीक है, अभी आपको क्या करना है दोस्तों, इसको बैक करना है और बैक करने के बाद दोस्तों आप ऊपर दिल्ली न्यू इंडिया आपको यहाँ पे दिखाई देगा। आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको चले जाना है जो भी आपका city mall एप्लीकेशन था उसके अंदर। सबसे पहले हम city mall एप्लीकेशन को यहाँ पे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों हमारे पास ये वाला प्रॉब्लम अभी भी आ रहा है, इसको हम कट करेंगे और कट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है जहाँ का आपने लोकेशन सेट किया है। तो यहाँ पे मैं यहाँ पे दिल्ली टाइप कर देता हूँ। ओके, यहाँ पे जो है मैंने यहाँ पे टाइप करा है दिल्ली और दिल्ली यहाँ पे टाइप करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दिल्ली ऑप्शन मिलेगा, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे फिर से क्लिक करना है और आपको फिर से यहाँ पे टाइप करना है दिल्ली। यहाँ पे मैं टाइप कर देता हूँ गाइस और यहाँ पे टाइप करा और टाइप करने के बाद दोस्तों यहाँ पे सर्च हो रहा है। सर्च होने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे न्यू दिल्ली के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे हमारा थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है स्टार्टिंग में आपको, लेकिन दोस्तों आपका हंड्रेड परसेंट यहाँ पे वर्क करेगा। यहाँ पे मैं आपको करके बताऊंगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं गाइस हमारा जो यहाँ पे एप्लीकेशन जो है हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है। आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा लोकेशन भी चेंज हो गया है। आप यहाँ पे अपना जो सर्विस है वो यहाँ पे एक्टिवेट है, आप यहाँ पे देख सकते हो एप्लीकेशन हंड्रेड परसेंट वर्क कर रहा है। और आपको यहाँ पे मैं लोकेशन भी दिखाना चाहूँ तो यहाँ पे देख सकते हो गाइस, यहाँ पे देख सकते हो गाइस न्यू दिल्ली, यहाँ पे वेस्ट दिल्ली दिखा रखा है। तो दोस्तों आप भी कुछ इस तरह से इस तरह से अपना city mall ऐप के अंदर अपना लोकेशन को कुछ इस तरह से चेंज कर सकते हो। अगर आप इसके अंदर एंटर नहीं हो पा रहे हो तो दोस्तों ये वाला जो मेथड मैंने आपको बताया वो अपने ट्राई करके देखा होगा तो आपको यहाँ पे हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको शो करेगा। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक शेयर comment जरूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell ican को जरूर से प्रेस करें। ठीक है, फिर से मिलेंगे एक और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।